सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स वीवो और इन्फिनिक्स की तरफ से। वीवो का V20 SE जो आपको मिलता है इक्कीस हज़ार का, दूसरी तरफ है इन्फिनिक्स का Zero 8i, ये आपको मिलता है सोलह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको सस्ता इन्फिनिक्स का Zero 8i लेना चाहिए पाँच हज़ार सस्ता, या फिर वीवो का V20 SE। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप खर्च करते हैं सोलह हज़ार तो इन्फिनिक्स के Zero 8i के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल, इसके बाद दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर, स्क्रीन गार्ड भी दिया गया है जिसको आप खुद से लगा सकते हैं। इसके बाद रखी हुई मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत अच्छी हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो इन्फिनिक्स के Zero 8i के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर आपको 18 वाट का चार्जर मिलता है। तो ये भी एक फास्ट चार्जर है 18 वाट का। बाकी 33 वाट की भी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो आप चाहे तो मार्केट से ख़रीद के एक 33 वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इन्फिनिक्स के साथ सोलह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको अच्छे ही दिए गए हैं। बाकी अगर 33 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ ही होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए देखते हैं अगर आप फिर भी पाँच हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं वीवो के V20 SE पे तो इक्कीस हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं वीवो को, सबसे पहले दिया गया है एक मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ मिल जाते हैं आपको कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। कार्ड में लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको ये नॉर्मल क्वालिटी के अंदर ईयरफोन्स भी दिए गए हैं, इसके साथ आपको मिल जाते हैं। अक्सर किसी स्मार्टफोन के साथ आजकल देखने को नहीं मिलते, ये खूब इसमें काफ़ी अच्छी है। इसके बाद दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बढ़िया हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो टाइप सी केबल आपको दोनों मोबाइल्स के साथ एक जैसी मिल जाती है। क्वालिटी आपको दोनों के अंदर एक जैसी ही दी गई है केबल की, और दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है 33 वाट की, और एक 33 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर मिल जाता है। तो दो चीज़ों में वीवो का V20 SE ज़्यादा बढ़िया है। एक तो इसके साथ आपको ईयरफोन्स दिए गए हैं नॉर्मल क्वालिटी के, और दूसरी खूबी यह है चार्जर फास्ट मिल जाता है बॉक्स के अंदर ही, ज़्यादा फास्ट चार्जर है ये। तो दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको रेट के हिसाब से दोनों मोबाइल्स के साथ अपनी जगह अच्छे ही दिए गए हैं। इसकी कीमत भी पाँच हज़ार ज़्यादा है, तो दो खूबियाँ इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह रेट के हिसाब से सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में।
तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है प्लास्टिक के टाइप का, लेकिन हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है इन्फिनिक्स के अंदर मैट फिनिश के साथ। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है, स्क्रैचेस कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। सिल्वर कलर आप देख सकते हैं इसका काफ़ी बढ़िया लग रहा है। वहीं दूसरी तरफ वीवो का डिज़ाइन भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन है इसका इन्फिनिक्स से, लेकिन इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं। बाकी लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों पे काफ़ी बढ़िया लगती है, कलर भी दोनों के काफ़ी अच्छे हैं। डबल कलर का इफेक्ट दिया गया है आपको वीवो के अंदर, सिल्वर कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है रेनबो शेड्स के साथ इन्फिनिक्स में। बाकी दोस्तों क्वालिटी में इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा है और ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन है वीवो का। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो इन्फिनिक्स में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा दो मेगापिक्सल का, चौथा दिया गया है ए आई लेंस। फ्रंट में इसमें आपको दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है सोलह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ वीवो के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है दोस्तों बत्तीस मेगापिक्सल का। इसका कैमरे की परफॉर्मेंस दोनों ही मोबाइल्स के अंदर मुझे रेट के हिसाब से नॉर्मल ही लगी। अगर आपके लिए कैमरा ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है। वैसे तो दोस्तों इन दोनों से और ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं तेरह चौदह हज़ार के बजट में और दूसरी कंपनीज़ के अंदर। कैमरे को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल रेट के हिसाब से नॉर्मल ही लगे। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में वीवो का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया, उसका एक और इंपॉर्टेंट रीज़न है, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले आपको वीवो के अंदर दी गई है साढ़े छः इंच के आसपास, सिक्स पॉइंट फोर इंच इसकी डिस्प्ले मिलती है। इन्फिनिक्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है तकरीबन सात इंच के आसपास। तो डिस्प्ले साइज़ में इन्फिनिक्स ज़्यादा बड़ा है दोस्तों इन दोनों के अंदर, लेकिन वीवो के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, इन्फिनिक्स में आईपीएस मिलती है। यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करें तो इन दोनों मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। लेकिन दोस्तों इन्फिनिक्स की डिस्प्ले में ये खूबी ज़्यादा अच्छी है, इसकी डिस्प्ले के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो जब आप इस मोबाइल को यूज़ करते हैं, ऐसे स्क्रॉल करते हैं अप एंड डाउन, तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। यूज़ करने में ये मोबाइल काफ़ी स्मूथ लगता है वीवो के कंपैरिजन में। अब दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको जो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है वो किस में ज़्यादा बेटर है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। वीवो के अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन दिया गया है नॉच वाला, जो काफ़ी कॉमन हो गया, लेकिन इन्फिनिक्स के अंदर आपको डुअल पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन और साइज़ अगर आप देखेंगे तो वो आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है इन्फिनिक्स के अंदर। इसी के साथ इसकी डिस्प्ले में ये भी खूबी है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। लेकिन दोस्तों जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट खूबी है डिस्प्ले के कलर्स और ब्राइटनेस, वो आपको वीवो के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो डिस्प्ले को लेकर वैसे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट खूबी है वो वीवो के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया है, इस वजह से आपको डिस्प्ले को लेकर वीवो ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है इन दोनों के अंदर। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो वीवो में आपको सिम की ट्रे ऊपर की तरफ दी गई है, इन्फिनिक्स के अंदर आपको लेफ्ट साइड पर मिल जाती है। दोस्तों अच्छी खूबी यह है दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है।
नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड पर दोनों मोबाइल्स में मिल जाते हैं वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इन्फिनिक्स में आपको पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है साइड में, वहीं दूसरी तरफ वीवो में आपको डिस्प्ले के अंदर मिलता है। तो इस चीज़ का बड़ा फ़र्क है इन दोनों में। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इन्फिनिक्स में प्लेन डिज़ाइन है, वीवो के अंदर आपको इस तरफ सिम की ट्रे दी गई है और नॉइस कैंसिलेशन माइक भी मिल जाता है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। लेकिन इस चीज़ में इन्फिनिक्स ज़्यादा बढ़िया है, इसकी कीमत भी पाँच हज़ार कम है और इसके अंदर भी आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है वीवो की तरह। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों जैसे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो वीवो में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एक सौ एम एच की, वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स में आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही हैं। बाकी दोस्तों ज़्यादा बढ़िया है इन्फिनिक्स का Zero 8i ही, क्योंकि कीमत भी पाँच हज़ार कम है, इसके अंदर भी आपको नॉर्मल ही बैटरी दी गई है। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको मिल जाता है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो वीवो के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon six sixty five processor, Infinix के Zero 8i के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों प्रोसेसर के अंदर बिल्कुल भी कोई कंपटीशन नहीं है। इन्फिनिक्स के अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है वीवो से। हैवी यूज़ के लिए इन्फिनिक्स का Zero 8i ही बहुत ज़्यादा अच्छा है वीवो के V20 SE के कंपैरिजन में। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो दोस्तों मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको वीवो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर इन्फिनिक्स पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो आप वीवो ही लीजिएगा, डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप वीवो खरीदिएगा। देखिए दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के अच्छे हैं, क्वालिटी आपको थोड़ी और बेटर ही दी गई है इन्फिनिक्स के अंदर, लेकिन इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा स्लिम ज़्यादा पतला वीवो है, थोड़ा सा लाइट वेट भी है ये मोबाइल। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में अच्छे डिज़ाइन के लिए आप वीवो खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स एवरेज ही लगे। जितनी ज़्यादा इनकी कीमतें हैं उस लेवल की परफॉर्मेंस मुझे नहीं लगी। इन दोनों से और ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस बजट के अंदर, तो आप कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं। बाकी कैमरे के अंदर मुझे दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। इसके साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो आप सस्ता इन्फिनिक्स खरीदिएगा, इसके अंदर आपको बैटरी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और अगर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी चाहिए तो भी आप इन्फिनिक्स खरीदिएगा, इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज वीवो के बराबर दी गई है, वो भी कम कीमत में। आखिर में दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा चाहिए तो भी आप इन्फिनिक्स ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है वीवो से। हैवी यूज़ के अंदर इस मोबाइल के अंदर आपको कम दिक्कत देखने को मिलेगी। तो दोस्तों देखा जाए तो कैमरे के अंदर तो दोनों नॉर्मल हैं, लेकिन कैमरे के अलावा वीवो में आपको दो खूबियाँ बहुत अच्छी दी गई हैं। एक तो डिज़ाइन बहुत अच्छा है, दूसरा डिस्प्ले बहुत बढ़िया है। तो अगर आपको डिज़ाइन और डिस्प्ले ही अच्छा चाहिए और आपको वीवो पे भरोसा है तो आप इक्कीस हज़ार में वीवो का V20 SE ले सकते हैं। बाकी अगर आपको ये तीन खूबियाँ चाहिए जो इन्फिनिक्स में आपको कम कीमत में काफ़ी इंपॉर्टेंट मिल जाती हैं, एक तो बहुत अच्छी रैम और स्टोरेज, दूसरा बढ़िया प्रोसेसर और तीसरा अच्छी बैटरी। तो ये तीन खूबी आपको इन्फिनिक्स में कम कीमत में ही काफ़ी बढ़िया दी गई हैं, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं अगर आपको ये तीन चीज़ें मैटर करती हैं।
अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके कि आपको पाँच हज़ार सस्ता इन्फिनिक्स का Zero 8i पसंद आया या फिर आप इक्कीस हज़ार में वीवो लेना पसंद करेंगे। ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे वीवो का डिज़ाइन और डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लगी, लेकिन काफ़ी बड़ी कमी इसके अंदर यही है, प्रोसेसर इतना अच्छा नहीं दिया गया। आप ज़रूर बताइएगा आपको कौन सा अच्छा लगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।